Hi friends, thanks for clicking. आप देख रहे हैं english insight and मैं हूं मनोज शुक्ला आपके साथ। आपने अपना जीवन में बहुत सारे इंस्पिरेशनल स्पीचेस सुना है, बहुत सारे इंस्पिरेशनल वीडियोस देखा है, मगर ये वीडियो में मैं आपको कहना चाहता हूं एक inspirational poem के बारे में। ओके, सो ये पोएम क्या है, पोएम की टाइटल क्या है? A psalm of life. American poet Henry Wadsworth Longfellow की लिखी कविता A B A B rhyme scheme के साथ लिखी गई है। तो पोएम की title a psalm of life के अर्थ क्या है, इसका मतलब क्या है? साम मतलब भजन, स्तोत्र। A psalm of life मतलब जीवन के भजन, जीवन के स्तोत्र। आइए सुनते हैं ये भजन, ये जीवन के भजन है, ये जीवन के स्तोत्र है। Okay, let's start. First stanza, tell me not in mournful numbers, life is but an empty dream, for the soul is dead that slumbers, and things are not what they seem. So ये फर्स्ट स्टांजा है। पहला लाइन क्या है? Tell me not in mournful numbers. ये पहला line, tell me not in mournful numbers, मुझे मत बताओ, don't tell me in mournful numbers. Mournful मतलब क्या है? शोकाकुल, शोकग्रस्त, वेरी सैड, उदास। So tell me not in mournful numbers, numbers मतलब क्या है? Song, tune. Okay, don't tell me, मुझे मत बताओ, इन मॉर्नफुल नंबर्स, उदास धुनों में, उदास गीतों में मुझे मत बताओ। सो क्या second line, life is but an empty dream. Life is only an empty dream, but मतलब only here. Okay, life is only an empty dream, जीवन एक खाली सपना है, मुझे मत बताओ। उदास धुनों में, बहुत उदास गीतों में मुझे मत बताओ। सो थर्ड लाइन क्या है? For the soul is dead that slumbers, क्योंकि आत्मा मर गई है जो सोती है, जो हम नहीं देखते हैं। Fourth line, and things are not what they seem, चीजें वैसे नहीं है जैसे वे देखती है। ओके, ये पहला स्टांजा का मीनिंग है। Second stanza, life is real, life is earnest, and the grave is not its goal, dust thou art, to dust returnest, was not spoken of the soul. ये सेकेंड स्टांजा है। ओके, सो पहला लाइन क्या है? Life is real, life is earnest, जीवन वास्तविक है। लाइफ इज रियल, जीवन वास्तविक है। लाइफ इज अर्नेस्ट, जीवन गंभीर या महत्वपूर्ण है।
Okay, ये पहला लाइन का मीनिंग है। सेकेंड लाइन का मीनिंग क्या है? And the grave is not its goal, और कब्र या श्मशान उसका लक्ष्य नहीं है। ओके, ये जीवन की लक्ष्य नहीं है श्मशान या कब्र। ओके, थर्ड लाइन का मीनिंग क्या है? Dust thou art to dust returnest. Art मतलब air. Okay, that means you are from the dust and you will return to the dust. तुम धूल से आते हो, तुम धूल में लौटना है। ओके, सो फोर्थ लाइन क्या है? Was not spoken of the soul, लेकिन आत्मा की बात नहीं की थी। ओके, ये आत्मा की बात नहीं है, ये आत्मा की बात नहीं की थी। Okay, so this is the second stanza about. Third stanza, not enjoyment and not sorrow is our destined end or way, but to act that is tomorrow find us farther than today. So पहला लाइन का मीनिंग क्या है? Not enjoyment and not sorrow, ना सुख ना दुख, ये पहला लाइन का मीनिंग। सेकेंड लाइन का मीनिंग क्या है? Is our destined end or way, नियत किया हुआ या भाग्य में लिखा हुआ लक्ष्य या रास्ता है। First line and second line का मीनिंग क्या है? Our destined end or way is not enjoyment and sorrow, नियत किया हुआ या भाग्य में लिखा हुआ लक्ष्य न सुख न दुख है। ओके, ये सेकेंड लाइन फर्स्ट लाइन का मीनिंग है। सो थर्ड लाइन क्या है? But to act that is tomorrow, but to act, लेकिन कार्य करने के लिए, बट टू एक्ट, लेकिन कार्य करने के लिए कि प्रत्येक कल, but to act that is tomorrow, प्रत्येक कल। सो फोर्थ लाइन का मीनिंग क्या है? Find us farther than today, हमें आज से कहीं ज्यादा दूर देखेंगे। तो third line and fourth line का मीनिंग क्या है? But to act that is tomorrow find us farther than today, लेकिन कार्य करने के लिए प्रत्येक कल हमें आज से कहीं ज्यादा दूर देखेंगे। Okay, this is all about third stanza. अब हम देखेंगे fourth stanza. Art is long and time is fleeting and our heads though stout and brave still like muffled drums are beating funeral marches to the grave. Okay, this is fourth stanza. पहला लाइन का मीनिंग क्या है? Art is long and time is fleeting. यहाँ आर्ट मतलब कला या कलाकारी नहीं है। आर्ट मतलब क्या है? यहाँ जो काम हमें दिया गया है, the work which is given to us, यहाँ आर्ट का मीनिंग है। तो आर्ट इज लॉन्ग, यहाँ आर्ट, यहाँ जो काम हमें दिया गया है लंबी है, एंड टाइम इज फ्लीटिंग, और समय तेजी से चल रहा है। ये पहला लाइन का meaning. Second line, and our hearts though stout and brave, मतलब क्या है? और हमारे दिल, एंड our hearts, और हमारे दिल, दो स्टाउट एंड ब्रेव, हालांकि मजबूत और बहादुर है। ओके, तो थर्ड लाइन क्या है? Still like muffled drums are beating. Okay, फिर भी दबे ढोल की तरह धड़क रहा है। क्या है? हमारे दिल फिर भी दबे ढोल की तरह धड़क रहा है। ये थर्ड लाइन का मीनिंग है। सो फोर्थ लाइन क्या है? Funeral marches to the grave. So कैसे, कहां पर जाएंगे? अंतिम संस्कार के लिए, funeral marches to the grave. हमारे दिल ये ढोल की तरह, दबे हुए ढोल की तरह धड़क रहा है। एंड अंतिम संस्कार के लिए, funeral marches to the grave, अंतिम संस्कार के लिए कब्र तक, श्मशान तक पहुंचने के लिए जा रहा है। Okay, this is all about fourth stanza. तो fifth stanza, in the world's broad field of battle, in the bivouac of life, be not like dumb driven cattle, be a hero in the strife. Okay, पहला लाइन का मीनिंग क्या है? In the world's broad field of battle, विश्व के विस्तृत युद्ध क्षेत्र में, ओके, विश्व के विस्तृत युद्ध क्षेत्र में, in the bivouac of life, जीवन के पड़ाव शिविर में, बिभोक मतलब शिविर, पड़ाव, ओके, जीवन के पड़ाव और जीवन के शिविर में। Next line, be not like dumb driven cattle. कवि हमें बताते हैं, हे भाइयों और बहनों, गूंगे पशुओं की तरह मत बनो। Be not, that means don't be like dumb driven cattle, don't be like dumb driven cattle, गूंगे पशुओं की तरह मत बनो। ओके, सो फोर्थ लाइन क्या है? Be a hero in the strife, संघर्ष में, स्ट्राइफ मतलब संघर्ष, संघर्ष में, ये जीवन के संघर्ष में नायक बनो। Be a hero in the strife, in the strife of life, जीवन के संघर्ष में नायक बनो। Okay, this is all about fifth stanza. Sixth stanza, trust no future, however pleasant, let the dead past bury its dead, act, act in the living present, heart within and God overhead. Okay, this is a sixth stanza. So first line क्या है? Trust no future, however pleasant, भविष्य कितना सुखद हो, ट्रस्ट नो फ्यूचर, भविष्य कितना सुखद हो उस पर विश्वास न करे। Okay, trust no future however pleasant, भविष्य कितना सुखद हो उस पर विश्वास न करे। सेकेंड लाइन क्या है? Let the dead past bury its dead, मरे हुए अतीत को, अपने मृतकों को दफनाने दो। सो थर्ड लाइन क्या है? Act, act in the living present, आपको जो काम करना चाहिए, आप जो काम करना चाहिए इस वर्तमान में करो, लिविंग प्रेजेंट में करो, जो काम आप करना चाहिए। ओके, ये थर्ड लाइन है। फोर्थ लाइन की मीनिंग क्या है? Heart within and God overhead. Heart within, दिल भीतर, उत्साह से, एंड गॉड ओवरहेड, और भगवान ऊपर है, भगवान सब कुछ देख रहा है। दिल भीतर उत्साह से और भगवान ऊपर है, सब कुछ देख रहा है। ओके, सो आपको जो काम करना चाहिए इस वर्तमान में करो। Lives of great men all remind us we can make our lives sublime and departing leave behind us footprints on the sands of time. So ये सेवेंथ स्टांजा है। सो पहला लाइन क्या है? Lives of great men all remind us, महापुरुषों के जीवन हम सभी की याद दिलाती है। ओके, महापुरुषों के जीवन हम सभी की याद दिलाती है। सो सेकेंड लाइन क्या है? We can make our lives sublime, हम अपने जीवन को उत्कृष्ट बना सकते हैं। ओके, सबलाइम मतलब उत्कृष्ट। We can make our lives sublime, हम अपने जीवन को उत्कृष्ट बना सकते हैं। So third line, and departing leave behind us. Depart मतलब यहाँ मरना, die. Okay, and departing leave behind us, and at the time of departing we will leave behind us. और जब हम प्रस्थान करेंगे, जब हम मरेंगे तो क्या होगा? हम अपने पीछे छोड़ देंगे। Leave behind us, we will leave behind us, हम अपने पीछे छोड़ देंगे। तो क्या ये फोर्थ लाइन है? Footprints on the sands of time, समय की रेत, समय के बालों, समय के बालों का पर पैरों के निशान। ओके, दैट मीन समय के बालों पर कुछ एग्जाम्पल्स हम छोड़ देंगे। Okay, this is all about seventh stanza. तो एट्थ स्टैंजा बोलते हैं किसके लिए हमको ये पैरों के निशान छोड़ना है। ये पैरों के निशान क्या है, ये एट्थ स्टैंजा बोलते हैं। तो फुटप्रिंट्स, एट्थ स्टैंजा क्या है? Footprints that perhaps another sailing o'er life's solemn main, a forlorn and shipwrecked brother sing shall take heart again. Okay, so first line क्या है? फुटप्रिंट्स दैट परहैप्स अनदर, पैरों के निशान शायद एक और। Second line, sailing o'er life's solemn main, जो जीवन के गंभीर महासागर में sailing, that means who must be sailing, जो जीवन के गंभीर महासागर में नौकायन कर रहे होंगे। Okay, who must be sailing over life's solemn main. Solemn मतलब गंभीर, डीप, हेवी। मेन मतलब क्या है? ओशन, महासागर। Okay, so sailing over life's solemn main, that means who must be sailing over life's deep ocean. Okay, जो जीवन के गंभीर महासागर में नौकायन कर रहे होंगे। Okay, so this is second line. Third line क्या है? A forlorn and shipwrecked brother, एक निराश, एक लाचार, एक असहाय और जो और जहाज की तबाही का शिकार होने वाला भाई। ओके, ये थर्ड लाइन का मीनिंग है। फोर्थ लाइन क्या है? Seeing shall take heart again. So seeing मतलब क्या है? देखकर। Shall take heart again, that means he will take heart again, that means a forlorn and shipwrecked brother, एक निराश, एक लाचार, एक असहाय और जहाज की तबाही का शिकार होने वाला भाई, ये पैरों के निशान देखकर उनका फिर से दिल लग जाएगा। ये फुटप्रिंट्स देखकर, ये पैरों के निशान देखकर, ये एग्जाम्पल्स देखकर। Okay, this is all about the eighth stanza. Last stanza, let us then be up and doing with a heart for any fate, still achieving, still pursuing, learn to labor and to wait. Okay, first line क्या है? Let us then be up and doing. Let us चलो, then be up and doing, उठो और करो। सेकेंड लाइन क्या है? With a heart for any fate, any fate के लिए, किसी भी भाग्य के लिए, किसी भी स्थिति के लिए, किसी भी सिचुएशन के लिए साहस के साथ। Okay, so third line, still achieving and still pursuing. We must be achieving, we must be pursuing. हमें हासिल करना है और हमें पीछा करना है। सो फोर्थ लाइन क्या है? Learn to labour and to wait. लेकिन हम मेहनत करना और इंतजार करना सीखेंगे। This is all about the poem. ये एक inspirational poem है। Thank you for watching, but one request, never hesitate to subscribe this channel and never hesitate to share this video. Bye.